नमस्कार दोस्तों, स्वागत थे आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चानल में आज एक नया वीडियो और नई जानकारी लेकर हम हाजर हुए हैं आज की जो कहानी है, आज का जो प्रसंग है ये बड़ा ज्यानवर्दक है और बड़ा प्रेर्णा दायक है इस कहानी को पूरा सुने, कहानी आपको आपके जीवन में डेर सारी प्रेर्णा देगी इस कहानी को सुनने के बाद यदि इस कहानी पर दी हुई बातों पर आप अमल करते हैं तो आप अपनी जीवन में कभी भी दोखा नहीं खा सकते कभी भी किसी व्यक्ति के जाल में आप नहीं फस सकते प्रिय दर्शकों आज की कहानी बड़ी प्रेड़ना दायक है ये कहानी एक गिलरी और उनके मित्र चुहे की है साथ में एक शिकारी की है प्रिय दर्शकों इस कहानी को पूरा सुने कहानी के अंत में गिलेरी वो तीन बात बताती है, जो तीन बातें हर मनिश्य को अपने जीवन में हर कदम कदम पर काम आती है, हर वक्त काम आती है, इन तीन बातों को याद करने वाला बंदा अपने जीवन में कभी भी दोखा नहीं खा सकता जी हाँ प्रिय दर्शकों, कहानी शुरू करने से पहले, जो लोग हमसे नए जुड़े हैं, वो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छे अच्छे कमेंट किया करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप उसका फायदा उठ कहानी, एक जंगल में एक गिलेरी और एक चुहा दोनों साथ रहते थे, दोनों में धीरे धीरे गनिष्ट मित्रता हो जाती है, और दोनों एक दूसरे के सुख दुख में काम आते हैं, जब गिलेरी को कोई दुख होता, तो चुहा दोड़ा चला आता, तो गिलेरी दोड़ी चली आती, यानि कि दोनों में इतनी गनिष्ट मित्रता थी, कि पास रहने वाले जीव जन्तु उनकी मित्रता की मिसाल दिया करते थे, प्रिये दर्शकों यदि चुए को कोई भोजन मिल जाता, तो चुवा अकेला ग्रहन नहीं करता था, वो गिलेरी के पास आता, और गिलेरी के पास उस भोजन को रख करके, दोनों एक साथ भोजन किया करते थे, यदि गिलेरी को भोजन कहीं मिल जाता, तो गिलेरी भी वो ही करती, अपने साथ भोजन को लेके आती, और दोनों मिल करके भोजन किया करते थे, ऐसी दोनों में घनिष्ट मित एक दिन की बात है, दोनु उस जंगल से निकल कर एक किसान की बाग में चले जाते हैं और किसान की बाग में जा करके वहां पर दोनो बढ़या आम खाते हैं, अच्छे-अच्छे फल फ्रूट खाने लगते हैं, दोनो अपना जीवन बड़े मजे से बिता रहे थे, उस बाग में अच्छे फल फ्रूट खाते, अच्छे अच्छे भोजन ग्रहन करते। दोनों की जीवन में अपने जीवन से दोनों को कोई शिकायत नहीं थी। दोनों का जीवन बड़ा अच्छा गुजर रहा था। उस बाग का माली उन दोनों से बेहत परेशान हो चुका थ क्यूंकि चुआ और गिलेरी दोनों उस माली के फलों और फूलों को नश्ट कर देते थे यानि खराब कर देते थे फलों को काट काट कर नीचे गिरा देते थे और कुछ फलों को खा जाते थे इसी को लेकर वो माली बड़ा दुखी रहने लगा अब वो भाग का माली ये सोचता था कि इन दोनों को किस तरीके से यहां से बगाय जाए और यदि भागते नहीं हैं तो किस तरीके से इनको मारा जाएं हजारों यतन करता लेकिन दोनों इस माली के हाथ नहीं आते माली ने चुहा और गिलहरी को पकड़ने के लिए काफी मजदूरों का इंतजाम किया और बाद में काफी मजदूरों को लगा दिया लेकिन फिर भी वो दोनों हाथ नहीं आते गिलहरी अपने मित्र चुहा से कहती है मित्र अब हमें यहां से चलना चाहिए क्योंकि यदि हम यहां से नहीं गए तो एक ना एक दिन माली हमें पकड़ लेगा और पकड़ कर हमें बहुत बुरी तरह मारेगा लेकिन जुआ कहता कि नहीं गिलरी मित्र हम यहां से कहीं नहीं जाएंगे हम यहीं रहेंगे और इस माली की च्छाती पर मूंग डाल लेंगे लेकिन चुहा कहता है नहीं गिलेरी मित्र हम यहां से कहीं नहीं जाएंगे हम यहीं रहेंगे और इस माली की च्छाती पर मूंग डालेंगे गिलेरी बार बार उस चुए को समझाने की कोशिश करती है अपने मित्रक को समझाने की कोशिश करती है और कहती है हमें यहां से चलने में फायदा है लेकिन उचुहा गिलेरी की बातों को नहीं मानता है और कहता है कि हम यहीं रहेंगे यहां पर अच्छा बोजन खाने को मिल अच्छी फल्फूरूट खाने को मिलते हैं इसलिए हम यहीं रहेंगे यहां से अच्छी जगे हमें कहीं नहीं मिलेगी अब गिलेरी भी अपने मित्र की बात को इनकार नहीं कर सकती थी जब चुआ मित्र ने कह दिया कि हमको यहीं रहना है तो गिलेरी भी अपने मित्र की बा करने का पूरा इंतजाम कर देता है काफी लोग लगा देता है और जेगे जेगे पर पिंजरा रग देता है प्रिय दर्शकों बुजुर्ग आदमी ऐसा कहते हैं कि दोखे बास की यारी हमेशा बुरी होती है गदार की मित्रता बुरी होती है प्रिय दर्शकों गिलेरी अपन पेड़ पर चड़कर बैठ जाती है और चुआ जमीन में बिल खोदना शुरू कर देता है चुआ जमीन में एक बिल बनाता है और चुआ उस बिल के अंदर गुज जाता है लेकिन गिलेरी आम के पेड़ पर बैठी रहती है प्रिय दर्शिकों ऐसा कहा जाता है कि गिलेरी कभ बिल खोद कर उसके अंदर गुज जाता है जैसी माली की नजर गिलेरी पे पड़ती है तो गिलेरी को पकड़ने के लिए पूरा इंतजाम कर रखा था चारू तरफ ऐसे जाल बिचा रखे थे कि गिलेरी को बचने का कोई चांसी नहीं था प्रिय दर्शिकों अब आम की डाली पे एक इनसान को चड़ा देता है एक व्यक्ति को चड़ा देता है वो व्यक्ति आम के विक्षिप पर चड़ जाता है और गिलेरी को आम के विक्षिप से गिरता हुआ नीचे की तरफ लेके आता है गिलेरी आम के विक्षिप पर इधर उ चारू तरफ बिखरे हुए थे, चारू तरफ उस माली ने जाल बिचा रखा था, गिलेरी को बचने का कोई चांस नहीं था, अंत तक गिलेरी परिशान होकर उस माली की जाल में फस जाती है, जब गिलेरी उस माली की जाल में फस जाती है, उधर वो चुआ बिल के अंदर से द दूर इसलिए जाते हैं कि कुछ देर भी चूहा भी निकल कर बाहर आएगा और हम चूहे को भी दवोश लेंगे, पकड़ लेंगे, सभी लोग वहां से दूर चले जाते हैं, चूहा अपने मित्र गिलेरी को छोड़ कर वहां से भाग निकलता है, यदि चूहा चाता तो अपन गिलेरी के पास आता है और देखता है कि चूहा वहां नहीं है, प्रिय दर्शिको अब वो माली कहता है कि इस गिलेरी को मित्युदंड दिया जाए, इसको कहीं दूर ले जाकर के मार दिया जाए, ताकि इसका रगडाई खतम हो जाए, हमेशा के लिए खतम हो जाए, को अप अपनी जान प्यारी होती है उस गिलेरी को भी अपनी जान बहुत प्यारी थी। वो गिलेरी अपनी शक्ती आवाज में उस माली से कहती है कि माली मेरी एक बात गौर से सुन लीजिए, माली कहता है कि क्या सुनाना चाहती है, सुनाईए, क्या कहना चाहती है, तेरी मित्यु निश्चत है लेकिन फिर भी हम तुमें एक बोलने का मौका देते हैं, बोलिए तीन बात है यदि तुम मुझे छोड़ते हो तो ये तीन बात मैं तुम्हें बताऊंगी ये तीन बात तुम्हारे जीवन में तुम्हें सदे प्रेणा देती रहेगी माली गिलेरी से कहता है मैं तुम्हारी बात पर यकीन कैसे करूं लेकिन गिलेरी कहती है कि यकीन तो तुम करना पड़ेगा गिलरी कहती है मैं वचन देती हूं मैं तुम्हें तीन बात बताऊँगी और यदि आप भी मुझे वचन देते हैं किया आप मुझे छोड़ देंगे तो ही मैं आपको तीन बात बताऊँगी और यह तीन बात बड़ी ज्यानवर्दक है आपके और आपके परिवार हमेशा आपको और आपके परिवार को हमेशा काम आने वाली ये तीन बाते हैं गिलेरी के इतने कहने पर वो माली गिलेरी की बातों पर विश्वास करता है और गिलेरी से कहता है कि ठीक है आप मुझे तीन बात बताईए हम आपको छोड़ते हैं प्रिय धर्शिकों गिलेरी का थोड़ा जाल काटता है थोड़ा जाल काटता है थोड़ा जाल काटने के बाद गिलेरी से कहता है कि मैंने अब आपका थोड़ा जाल काट दिया है आप मुझे एक बात बताईए वो गिलेरी स्वष्ट बात ब कहती है कि हाथ आयशत्रू को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। कहती है कि मैने आपको अब एक बात बता दि है आप मुझे और खोलिए, मेरी जाल को और कार्ट दीजिए। तबी मैं आपको दूसरी बात बताऊंगी। माली गिलेरी का जाल और काट देता है। गिलेरी मैंने आपका और जाल काट दिया है। बस अब थोड़ा सा जाल बचा हुआ है। अब मैं आपको दूसरी बात पताऊंगी, गिलेरी दूसरी बात पताती है और कहती है कि अंजान बात पर कभी भी विश्वास नहीं करना चाहिए। ये तीसरी बात मैं आपको नहीं बता दूँगी, चाहे आप मुझे जान से ही क्यों ना खतम कर दो, गिलेरी के इतनी बात सुनने के बाद वो बिल्कुल जाल से बाहर निकाल देता है और कहता है कि मैंने तुम्हें आजाद कर दिया है, अब तो मुझे वो तीसरी बात बताओ प्रिय दर्शिकों, जैसे ही गिलेरी को आजाद करता है और गिलेरी वहां से भाग निकलती है और भागती हुई, माली को एक बात कहती है कि माली कि जो हो गया उस पर कभी भी पश्चाताप नहीं करना चाहिए, ये तुम्हारी तीसरी बात है, कि जो हो गया उस पर कभी भी पश्चाताप नहीं करना चाहिए और तुम पश्चाताप कर रहे हो इतना कहकर गिलेरी अपनी जान बचागर वहां से भाग जाती है प्रेदर्शकों ये तीन बातें बड़ी महत्वपूर्ण है हाथ आए शत्रू को कभी नहीं छोड़ना चाहिए यदि आप हाथ आए शत्र को नहीं छोड़ना चाहिए दूसरी बात गिलेरी ने बताई कि अंजान बात पर कभी भी विश्वास नहीं करना चाहिए यदि आप किसी अन्य लोगों की कई हुई बातों पर यकीन करोगे विश्वास करोगे तो वो खतरनाक साबित हो सकती है इसलिए अंजान बात पर कभ गया उस पर कभी भी अफसोस नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सही कहा है। जो हो गया है उस पर अफसोस करने से क्या फाइदा। अब तो आगे के बारे में सोचना चाहिए कि आगे क्या करना है। इसलिए कभी भी जो हो गया उस पर अफसोस नहीं करना चाहिए। ये थी प्र आज की लिए पस इतना ही मेलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद